पाँच वरत जो पशुपती वरत को कर लेता है पशुपती वरत के नाम से उसके मनोंचितफल कामना पूरी हो जाती है शंकर उसके मन की कामना पूर्ण कर देता है ऐसे पशुपती है जया विशारा सामली बारी दो तली शंकर जी की पाँच लड़की है उपर से जो पानी गि हakte ऊसके बीच में मोटी लाइन होती है यह मोटी लाइन संकर जी की छटे नंबर की लड़की है अशुक सुंदरी शंकर भगवान की छोटी लड़की अशुक यह बीच में शंकर जी का संपून परिवार उस्डिलिंग के पास में जिस दिन आप अशुपती ब्रत करें उस दिन चंदन ये दोनों चरणारविंदे में लगाए और कंकु रोली बीच में जो लाइन है अशुक सुन्दरी की वहाँ चड़ा और भगवान चंकर से बिंती करकर उसी रोली और चंदन को मस्तक पर लगा कर अपनी कामना करकर वापिस सजाए पांच पशुप बेलपत्र के साथ शंकर को चड़ा दें और सीधा सीधा जानते हो आटा चावल दाल वगरा नमक मिर्ची शंकर जी के मंदिर में सीधे के भाव से ब्रहमन को दे दें शाम को ब्रत तोड़ लें पांच ब्रत जो पशुपती ब्रत को कर लेता है पशुपती ब्रत के नाम से उसके मनों अंचित फल कामना पूरी हो जाती है, शंकर उसके मन की कामना पूर्ण कर देते हैं, ऐसे पशुपति है, अगर कोई बच्चा सीएकी पड़ाई में कर रहा हो, या कोई अच्छी पड़ाई कर रहा हो, उसकी नोकरी नहीं लग रही हो, या पास नहीं हो रहा हो, अच्छे नमबर से निकल ही नहीं रहा हो, एक्जाम नहीं पास ही नहीं हो पा रहा हो, तो उस बच्चे के लिए पशुपति ब्रत अगर एक ब्रत भी वो पशुपति नात्का कर लेता है, और बीच में जो लाइन है, उस लाइन पर शेहद चड़ा देता है और उस शेहद को चम्मज में उठा कर लियाता है एक्जाम देने के एक दिन पहले वो शेहद खा लेता है तो बच्चा अच्छे नंबर से पास हो जाता है कभी जिंदगी में फेल नहीं होता है जो एक्जाम में बिठेगा उसमें अब पशुपसी व्रत का इतना प्रमाण है साधरन व्रत नहीं या पशुपसी शंकर वगवान ने पशुपसी रूप धारन किया